नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। अगर आप हमसे अभी अभी जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तब लाइक करें। Kanya Rashi वालों, जीवन में हमेशा ही कुछ न कुछ करते ही रहना चाहिए। आप बच्चे हैं, बड़े हैं, आप जो भी हैं, कभी भी ये मत सोचिए कि आपकी उम्र हो गई है अब आपसे नहीं होगा, क्योंकि ये जो शब्द है ना, ये आपको बहुत पीछे रख देता है। क्योंकि हम इस 21वीं सदी में जी रहे हैं, जहाँ पर कदम से कदम मिलाकर चलना हर किसी के लिए बहुत ज़रूरी है। आप जरा सा भी मौका चूक जाते हैं तो बहुत पीछे रह जाते हैं, क्योंकि मशीनी युग है और यहाँ पर सीखने की कोई उम्र होती ही नहीं। आप किसी भी उम्र में सीख सकते हैं। लेकिन आज हमारा टॉपिक है, कभी किसी से खुद को कम मत समझिए। आप जैसे हैं, जैसे भी हैं, आप परफेक्ट हैं, क्योंकि आपके तरह और कोई दूसरा हो ही नहीं सकता। ये भी सच है। कभी-कभी लगता है जीवन में बोरियत हो रही है, ठहराव आ गया है। क्या ऐसा आपको भी लगता है? अगर लगता है तो थोड़ा सा बदलाव तो लाना चाहिए ही चाहिए, वरना आपको नीरस लगेगा जीवन। आज हम आपके साथ बहुत सारी बातें करेंगे, कोई कोई ज्योतिषीय बातें नहीं होगी, सिर्फ आप और हम। तो Kanya Rashi वालों, जीवन में बहुत कुछ ऐसा होता है जो आप सोचते भी नहीं और हो जाता है। बहुत कुछ ऐसा होता है जिसकी आप कल्पना भी नहीं करते, लेकिन फिर भी वो घटनाएं घट जाती है। आखिर क्या है वो? हमेशा ही चेहरे पर मुस्कुराहट रखिए, हमेशा। ये आपके सफलता की पहली सीढ़ी है। चेहरे पर मुस्कुराहट रखिए, और ये मुस्कुराहट तो बहुत ज़्यादा आपके बहुत बड़े दुश्मन हैं तो वो भी आपके दोस्त हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर आपकी मुस्कुराहट एक दवा का काम करता है। ज़िंदगी में हमेशा ही हर किसी को माफ़ करना सीख लीजिए, क्योंकि किसी से भी झगड़े लड़ाई वाद विवाद में ज़्यादा उलझिएगा तो क्या होगा ना कि आपके आगे बढ़ने के तमाम रास्तों में कंकड़ बिछ जाएंगे। आपके दुश्मन नहीं बिछाएंगे, आप खुद बिछा रहे हो, क्योंकि आपका जो दिमाग है उसमें आप जो डालिएगा दिमाग वही लेगा। आप उसमें अच्छी चीज़ें डालेंगे तो अच्छा ही लेगा। उम्मीद है आप हमारे कहने का तात्पर्य समझ रहे होंगे। बहुत बार तो हमारे बहुत करीब के दोस्त भी ऐसा हो करते हैं कि बार-बार आपको कुछ ऐसे, अ, मोड़ पर ले आते हैं, आपके दिमाग में कुछ ऐसा कुछ डालते रहते हैं जो जिसकी आपको आवश्यकता नहीं है। आप अपनी लाइफ में मस्त हैं, लेकिन अचानक से कोई दोस्त, बहुत जिगरी दोस्त आता है और रोज़ आपको मोटिवेट कर रहा है। मोटिवेट यहाँ कर तो रहा है, लेकिन इस मोटिवेट में आपको उकसा रहा है, गलत राह दिखा रहा है या आपको परेशान कर रहा है, कुछ भी हो सकता है।
अभी जितने भी आतंकवादी होते हैं, ये क्या है? अच्छे बच्चे हैं, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन अचानक से आतंकवाद, ये क्या है? ये है माइंड वॉश। तो ये माइंड वॉश आपको हर कदम पर कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाएगा जो आपका माइंड वॉश कर रहा होता है। ज़रूरत है आपको संभलने की। आपको ये समझना होगा कि जीवन में आगे बढ़ना है तो भला इनकी क्या आवश्यकता है, अच्छा है बुरा है, आप डिसीजन ले सकते हो। हाँ, जब आपको लगे कि आप डिसीजन नहीं ले सकते हो तो किसी की सलाह लीजिए, लेकिन हर वक्त किसी तीसरे को अपने लाइफ में दखल अंदाजी करने मत दीजिए, क्योंकि कभी भी कोई किसी का खुशी देख ही नहीं सकता। ये भी कटु सत्य है। हर कोई एक दूसरे से जल रहा है, हर कोई इस भाग दौड़ की ज़िंदगी में सबसे आगे निकलने की ख्वाहिश रखता है। ऐसे में अगर कोई अपना आपको धोखा दे रहा है तो ये गलत नहीं है, ये होता है, हो भी रहा है। जीवन में कभी भी ये मत सोचिए लोग क्या कहते हैं, लोग क्या कर रहे हैं, अपने काम से मतलब रखिए, क्योंकि लोगों के चक्कर में पड़ेंगे तो फिर आप उलझेंगे। आपको उलझना नहीं है, आपको आगे बढ़ना है, इतना कमाना है, इतना ज़्यादा आपको मेहनत करना है कि आपको पीठ पीछे कौन क्या कहता है, आपके जीवन के कौन से हिस्से आपसे छूट रहे हैं, वो आपको अभी ध्यान नहीं देना। हालांकि अपनी लाइफ के जो तमाम आपके अपने हैं उनको लेकर ही चलिएगा, क्योंकि अपने के बिना लाइफ लाइफ नहीं होती। और Kanya Rashi वालों के साथ अक्सर हो जाता है, ये कमाने में इतना मशगूल हो जाते हैं, इतना ज़्यादा आगे बढ़ जाते हैं कि बहुत बार रिश्ते छूट जाते हैं। बहुत बार रिश्तों को लेकर चलने के कारण, रिश्तों को ज़्यादा महत्व देने के कारण भी रिश्ते टूटते हैं, छूटते हैं, क्योंकि तब आपसे उम्मीदें और उनकी बढ़ जाती है। उम्मीद है आप हमारे कहने का तात्पर्य यहाँ भी समझ रहे होंगे। अपने आप में चेंज लाइए, बदलाव लाइए, अपनी लाइफ में बदलाव लाइए, क्योंकि ज़िंदगी में जब तक आप बदलाव नहीं लाते तब तक आप सफल हो ही नहीं सकते। और सफल होने के लिए कोई जादू नहीं होता, आपको खुद मेहनत करना पड़ता है। आपको खुद मेहनत करना होगा आगे बढ़ने के लिए, आपको खुद मेहनत करना होगा आसमान की ऊंचाइयों पर पहुंचने के लिए। बैठे बिठाए किसी को कुछ नहीं मिलता। बड़े बड़े सेठ महाराजा भी बैठे बिठाए खा पी के सब खत्म कर देते हैं। तो यकीन मानिए, जीवन में सफलता के लिए आपको दो कदम आगे तो बढ़ाना ही होगा। मुश्किलें भी हल हो जाएंगी, रास्ते भी निकल आएंगे, बस आपको अपने आप पर भरोसा करना चाहिए। और आप करते भी हो, क्योंकि आप बुध की राशि हैं, बहुत बुद्धिमान हैं।
बहुत बार अभी अभी आप ढैया से मुक्त हुए हैं और ढैया तो इम्तिहान ले रहा था, लेकिन एक बात है कि बहुत बार जो व्यक्ति आप पहचान नहीं पा रहे थे जिनको इस ढैया में भली भांति पहचान लिए होंगे, कौन से रिश्ते आपको धोखा दे रहे हैं और कौन से रिश्ते आपके साथ हैं। यही तो खूबी है शनिदेव की, अपने पराये में भेद करना सिखा देते हैं। हमेशा ही माफ़ कीजिए, शांत रहिए और आगे बढ़िए, क्योंकि अपने काम से मतलब जिस दिन आप रखना शुरू करेंगे उस दिन कामयाब हो जाएंगे आप। हर खुशी किसी को मत बताइए, क्योंकि कहते हैं कि खुशियां बांटने से बढ़ती नहीं है, नज़र लग जाती है, और तकलीफ़ें तो तो भी किसी को मत बताइए, क्योंकि आज आपका दिल भले ही हल्का हो जाए, पर जिसको आपने तकलीफ़ें बताई है हो सकता है वो यहाँ पर उसमें नींबू मिर्ची लगाकर दो चार कानों में दे आए। तो इसलिए आपकी खुशी आपका गम, ये आपका खुद का है। आपको कैसे हैंडल करना है आप जानते हैं। हाँ, किसी से सलाह लेना है तो लीजिए, पर पूरी बात पूरी की पूरी तह तक किसी के साथ दिल के राज नहीं खोलना चाहिए। बहुत बार दर्शक ये भी कहते हैं अब क्या करें, अब कुछ नहीं, जो बीत गया सो बात गया, अब आगे बढ़िए, क्योंकि बहुत खूबसूरत वक्त आपका इंतजार कर रहा है। ये जीवन ऐसा ही है, कभी लगेगा एकदम से परीक्षाएं ले रहा है, इतनी परीक्षाएं कि रास्ते नहीं हैं, और कभी-कभी लगेगा सब कुछ एकदम से आपके पास आ गई। संघर्ष कीजिए, सफलता हर हाल में मिलेगी। अगर बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, सारा दिन चैटिंग करते हैं, तो क्या सोचते हैं आप चैटिंग करने से आपकी लाइफ बन रही है? नहीं, आपकी लाइफ बन नहीं रही, बिगड़ रही है, क्योंकि इससे कुछ होना जाना नहीं है। अपने बचपन को आप इंजॉय कर रहे हैं, कीजिए, लेकिन कुछ वक्त चुरा कर अपने सपनों को जीने के लिए भी रखिए। आप बड़े हैं, बच्चे हैं, हम हमेशा ही अपने वीडियो के माध्यम से आपको कहते हैं आधा घंटा ही सही रोज अपने लिए वक्त चुराइए। अपने लिए यानी अपने सपनों को जीने के लिए, और उस वक्त में अपने सपनों को जिए। आपकी जो दिली ख्वाहिश है जिसे आपने पूरा नहीं कर पाया, इस तमाम रिश्ते नातों को निभाने के चक्कर में, जीवन को जीने के चक्कर में, तो उसको जीने के लिए, निभाने के लिए जो वक्त गया सो गया, लेकिन उसमें से कुछ वक्त चुराइए और अपने खुशियों को जीना सीखिए। कौन जाने कब किसकी किस्मत कहाँ पलट जाए। और आप तो वैसे भी बुद्धिमान होते हैं, बुद्धदेव की विशेष कृपा भी होती है आप पर, और कन्या वालों की तरह टैलेंटेड तो कोई नहीं होता।
अपने वो नहीं होते जो आपके साथ खड़े हैं आपके तस्वीरों में, अपने वो होते हैं जो आपके साथ आपके तकलीफ में भी खड़े होते हैं। और ऐसे बहुत कम लोग हैं। जब आप प्रसन्न होंगे तो आपने देखिएगा कि सारे मोहल्ले आ जाते हैं बधाई हो बोलकर लड्डू खाने, लेकिन जब आप तकलीफ में होते हैं तो कोई सहानुभूति के दो शब्द नहीं दे सकता। मंजिल को पाने के लिए अपने सपनों को साकार कीजिए, संघर्ष कीजिए, इतना कीजिए, इतना मेहनत कीजिए, इतना पैसा कमाइए कि जो चीज़ें अभी महंगी है वो सस्ती लगने लगे। और सही मायने में अपने सपनों को जो आप ख्वाब देखते हो, आप ये बन गए हो, आपने इतनी बड़ी बिल्डिंग कर ली है, आपके बिजनेस ऐसे चल रहे हैं, इतना बड़ा कर लिया है, उसके लिए आपको मेहनत करना होगा। जो ख्वाब है उसको धरातल पर लाना होगा और जिस दिन आपका ख्वाब ज़मीन पर आ जाएगा उस दिन आप सफल होगे। लेकिन लालच कभी मत छोड़िएगा, क्योंकि लालच करना छोड़ देंगे तो तरक्की भी आपको मिलना बंद हो जाएगा। लालच करते रहिए ताकि तरक्की के रास्ते आपके लिए खुले रहें, आप तरक्की के मार्ग पर बढ़ते रहें। जो लोग आपको देखकर हंसते हैं, एक दिन वही हाथ मिलाने को आपसे तरसें। जीवन में कुछ ऐसा कर गुजरना है आपको। अब ये आपके हाथ में है, आप क्या करना चाहते हैं, बस उसी मार्ग पर आगे बढ़ें। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।